सामान्य तौर पर हमारे शरीर पर कहीं भी अचानक अगर फफोले से पड़ जाते हैं, उसमें दाह जलन होती है और इसमें से एक प्रकार का पदार्थ निकलता है जो दूसरी जगह पड़ जाने पर भी वहाँ घाव कर देता है, तो हम लोग उसको मकड़ी का पिच जाना या मकड़ी के काट जाने के लक्षण बताते हैं। परंतु ऐसा नहीं है। आप पहले उसको जांचें कि ये मकड़ी के पिच जाने से ऐसा हुआ है या ये हार्पिस की समस्या है। तो आज हम इस वीडियो में आपको ये दोनों बताने वाले हैं कि हार्पिस के लक्षण क्या होते हैं और मकड़ी के लक्षण क्या होते हैं और मकड़ी पिच जाने के उपाय क्या हैं कि हम इससे किस प्रकार बच सकते हैं और इसका ट्रीटमेंट घर पे किस प्रकार कर सकते हैं। तो आप हमारे इस वीडियो पे बने रहें और इसको अंत तक देखें। अक्सर कहीं लेटे रहने या बैठे रहने से अचानक हमारे सिर पर या हाथ पर ये मकड़ियाँ चढ़ जाती हैं, परंतु ये हमें काटती नहीं है जब तक इनको छेड़े ना। अगर गलती से ये मकड़ी हमारे शरीर पर पिच जाती है या काट लेती है तो हमारे शरीर पर दाह, जलन, फफोले, बुखार, भूख का कम लगना, प्यास आदि समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं और इसमें जलन भी बहुत होती है। कुछ मकड़ियाँ बहुत ही जहरीली होती हैं, जैसे कि rectal fuge, window spider, yellow sac spider, wolf spider, jumping spider आदि मकड़ियाँ बहुत ही जहरीली होती हैं। इनके काट जाने पर हमें इसका तुरंत ट्रीटमेंट करना चाहिए। अगर ट्रीटमेंट सही समय पर ना मिला तो मृत्यु भी हो सकती है। तो मकड़ी के पिच जाने पर जैसे फफोले पड़ते हैं, उसी प्रकार एक हार्पिस रोग होता है जो सिम्प्लेक्स वायरस के कारण होता है। ये एक वायरस होता है जो बाहरी जंगा, गुदा, गर्दन के पीछे, पीठ पर कहीं भी हो सकता है। इसमें फफोले, घाव, सिरदर्द, बुखार, थकान, भूख प्यास कम हो जाती है। तो आप इसकी पहले पहचान कर लें कि आपको मकड़ी ने काटा है या मकड़ी पिची है या आपको हार्पिस की समस्या है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस हार्पिस के ऊपर पूरी जानकारी आपको दूं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि मैं आपको इसकी पूरी जानकारी दे सकूं। तो अब बात करते हैं इस मकड़ी के पिच जाने पर हमें कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। मकड़ी के पिच जाने पर या काट जाने पर हमें तुरंत कुछ पता नहीं चलता। 30 मिनट से लेकर 2 घंटे के अंदर इसके कुछ लक्षण दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि त्वचा में खुजली होना, रैशेस पड़ना, लाल चकत्ते होना, सूजन होना, बुखार, सिरदर्द, हाथों का पैरों का शून्य होना आदि समस्याएं दिखाई देती हैं। अगर आपको कहीं जहरीली मकड़ी काट लेती है तो आपको हाई ब्लड प्रेशर, देखने और सुनने की क्षमता कम होना, मांसपेशियों में कंपन या ऐंठन होना, सिरदर्द, बुखार, पसीना आना। जहाँ मकड़ी काट लेती है उस जगह पर लाल या बैंगनी रंग का रिंग बन जाता है। तो ये मकड़ी के पिच जाने पर या मकड़ी के काट जाने पर कुछ ऐसे लक्षण आपको दिखाई देते हैं। अब जानते हैं इसका हम उपचार किस प्रकार कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ आयुर्वेदिक या घरेलू उपाय बताने वाला हूँ। मकड़ी के पिच जाने पर या उसके रगड़ जाने पर या उसके फफोले पड़ जाने पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। गूलर पीपर, पारस पीपल, बरगद और पाकर पांचों पेड़ की छाल का शीतल काढ़ा बनाकर घाव फुंसियों की धुलाई करें, इससे ये बहुत जल्दी ठीक हो जाती हैं। कत्था दो तोला, कपूर एक तोला, सिंदूर छः मासे, इनको आप तीनों को बारीक पीस कर छान लें और सौ बार धुले हुए घी या मक्खन में मिलाकर आप घाव या फुंसी पर लगाते हैं तो ये आपको बहुत ही आराम देता है। ये हमारा अजमुदा है, प्रयोग किया हुआ है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे है, आपको अगर मकड़ी काट लेती है, फफोले पड़ जाते हैं, तो आप जो अमचूर आता है, आम का आम का बना हुआ एक पाउडर आता है जिसको हम अमचूर बोलते हैं, जो किचन में उपयोग किया जाता है, आप उसका चूर्ण लेकर और उसका पेस्ट बनाकर अगर फफोले पर लगाते हैं तो आपको काफ़ी आराम होता है। और जो गांव के लोग आज भी करते आए हैं और ये बहुत ही रामबाण काम करता है, जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, वो है मकड़ी के पिच जाने पर केचुआ की मिट्टी। तो बारिश के मौसम में ये केचुआ अक्सर आपको बहुत देखने को मिलते हैं। केचुए की मिट्टी को पानी में मिलाकर लगाने से जलन में तुरंत राहत होती है। चूने को नींबू के रस में खरल करके मलने से मकड़ी के दाने मिट जाते हैं। एक इसका और भी तांत्रिक उपयोग है, या चमत्कारी उपयोग भी कह सकते हैं कि आप देसी गाय के गोबर की मकड़ी बनाकर रविवार के दिन रोगी के सिर से पांव तक 21 बार उतारकर धूप में सूखने रख दें। जैसे जैसे गोबर की मकड़ी सूखेगी, ठीक वैसे वैसे रोगी को आराम होता जाता है। एक इसका सबसे बढ़िया जो उपयोग है, अपमार की जड़ को आप महीन बारीक पीसकर मक्खन में मिलाकर लगाने से मकड़ी की लार से जो फुंसियाँ बनती हैं वो नष्ट हो जाती हैं। ये बहुत ही चमत्कारी है, आप इसका प्रयोग करके देख सकते हैं। मकड़ी के मसल जाने पर ये अपने आपको कुछ उपयोग बताए, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर इनसे आपको राहत नहीं मिलती है तो आप इस किसी वैद्य या डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें, कहीं आपको हार्पीज की समस्या तो नहीं है या और किसी चीज़ ने तो नहीं काटा है। अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो हम कल फिर मिलेंगे एक ऐसी ही जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।